हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आपका हमारे चैनल INDIAN CLASSES में। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है प्रकृतिवाद। इसे मैं विस्तार से पढ़ाऊंगा ताकि आपके अच्छी तरीके से समझ में आए। वीडियो को स्किप ना करें, पॉइंट बाई पॉइंट समझने का प्रयास करें, आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। ठीक है दोस्तों। दोस्तों, प्रकृतिवाद का दूसरा नाम भौतिकवाद भी है। दोस्तों, इसे हमें समझने के लिए सबसे पहले इसके शाब्दिक अर्थ को समझना बहुत ही आवश्यक है, तभी हमारे यह प्रकृतिवाद पूरा समझ में आएगा। दोस्तों, प्रकृतिवाद शब्द नेचुरलिज्म शब्द का हिंदी रूपांतरण है, जो दो शब्दों के योग से मिलकर बना है, नेचुरल धन इज्म। इसमें नेचुरल का अर्थ है प्रकृति से संबंधित और इज्म का अर्थ है सिद्धांत, प्रणाली या बात। इस प्रकार प्रकृति से संबंधित सिद्धांतों का अध्ययन प्रकृतिवाद है। दोस्तों, आपको अब समझ में आ गया होगा कि हम इस टॉपिक में क्या पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, प्रकृति से संबंधित सिद्धांतों को ही हम प्रकृतिवाद कहते हैं और वही हमें इस वीडियो में पढ़ने के लिए मिलेगा। तो हम देखते हैं प्रकृतिवाद शब्द जब हमारे सामने आता है तो कौन सी प्रकृति। दोस्तों, प्रकृति दो प्रकार की होती है। एक तो होती है हमारी भौतिक प्रकृति, दूसरी होती है बालक की प्रकृति। भौतिक प्रकृति के अंतर्गत जो हमारा बाह्य वातावरण है, हमारे आसपास जो नेचर है वह आती है, और बालक की प्रकृति के अंतर्गत जो बालक की मूल प्रवृत्तियां होती हैं, जिन्हें बालक जन्म से ही लेकर चलता है, वह उसकी मूल प्रवृत्तियां होती हैं, जैसे हंसना है, रोना है, आवेग व क्षमताएं, ये होती हैं बालक की प्रकृति। अब हम बात करते हैं कि प्रकृतिवाद का मूल सिद्धांत क्या है, आखिर किस सिद्धांत की बात करता है यह प्रकृतिवाद। ऊपर तो अभी हमने इसके शाब्दिक अर्थ की बात की थी, अब इसके हम मूल सिद्धांत की बात करेंगे। तो दोस्तों, प्रकृतिवाद का मूल सिद्धांत यथार्थता। दोस्तों, क्वेश्चन एग्जाम में सीधा क्वेश्चन आएगा कि प्रकृतिवाद का मूल सिद्धांत क्या है, तो वह होगी हमारी दोस्तों यथार्थता या रियलिटी। यही इसका दोस्तों मूल सिद्धांत है। इस विचारधारा के अनुसार प्रत्येक वस्तु प्रकृति से उत्पन्न होती है और वह वस्तु उसी में विलीन हो जाती है। प्रकृतिवाद सबसे प्राचीन विचारधारा है। प्रकृतिवाद भौतिक तत्वों को प्रधानता देता है, इसीलिए इसे भौतिकवाद भी कहते हैं। इस प्रकार प्रकृतिवाद को यथार्थवादी विचारधारा भी कहा जाता है। दोस्तों, यह हुआ इसके मूल सिद्धांत। अब कुछ मनोवैज्ञानिक ने परिभाषाएं दी हैं जिससे हमें ये और अच्छी तरीके से समझ में आएगा। हम देखते हैं परिभाषा सबसे पहली है जेम्स वार्ड के अनुसार। इन्होंने क्या कहा है कि प्रकृतिवाद वह सिद्धांत है जो प्रकृति को ईश्वर से अलग करता है, आत्मा को पदार्थ के अधीन करता है और अपरिवर्तनीय नियमों को सर्वोच्चता प्रदान करता है, अर्थात वे नियम जो कभी परिवर्तन नहीं होता है जिनमें।
उन्हें ये सर्वोच्चता प्रदान करता है। दोस्तों ये परिभाषाएं आपके हमेशा एग्जाम में आएंगी, टेट हो चाहे सी टेट हो, सुपर टेट हो, हर एग्जाम में ये परिभाषाएं पूछी जाती हैं, इसीलिए आप इन्हें अच्छी तरीके से याद कर लें। दूसरे मनोवैज्ञानिक हमारे ब्राइस। ब्राइस ने क्या कहा है कि प्रकृतिवाद एक प्रणाली है जिसकी प्रमुख विशेषता आध्यात्मिकता का विरोध करना है। यह दोस्तों ब्राइस के अनुसार इसकी परिभाषाएं हुई। अब हम देखते हैं कि दोस्तों कि प्रकृतिवाद आखिर कितने प्रकार का होता है या इसके कितने रूप होते हैं। तो प्रकृतिवाद दोस्तों तीन प्रकार का होता है। एक तो भौतिक प्रकृतिवाद, दूसरा यंत्रवादी प्रकृतिवाद और तीसरा जीव विज्ञान का प्रकृतिवाद। दोस्तों भौतिक प्रकृतिवाद क्या होता है कि जिनका प्रयोग व परीक्षण किया जा सके वह दोस्तों भौतिक प्रकृतिवाद के अंतर्गत आते हैं। अब यंत्रवादी प्रकृतिवाद क्या होता है? यह क्या कहता है कि संपूर्ण भूमंडल को यंत्रवादी अर्थात यंत्रवत मानता है। यह जो प्रकृतिवाद है संपूर्ण भूमंडल को यंत्रवादी मानता है। यह व्यक्ति को यंत्र मानता है वह शरीर को मशीन मानता है। यह दोस्तों यंत्रवादी प्रकृतिवाद की विचारधारा है। अब जीव विज्ञान का प्रकृतिवाद क्या कहता है? यह विकासवादी सिद्धांत पर आधारित है। यह जीवन एक नई कृति है और नवीन संगठन है। यह इसका मानना यह है कि जीवन एक नवीन कृति है व नवीन संगठन है। अब दोस्तों प्रकृतिवाद आखिर इसके पढ़ने के क्या उद्देश्य हैं, आखिर हमें ये क्यों पढ़ाया जा रहा है, इसके हम उद्देश्यों को जानने का प्रयास करते हैं। तो अब आते हैं हमारे प्रकृतिवाद के उद्देश्य। तो सबसे पहला उद्देश्य है वह है हमारा आत्मरक्षा, प्रकृतिवाद का उद्देश्य है ये। दूसरा है जीवन के मौलिक आवश्यकताओं की पूर्ति। तीसरा है संतति पालन। चौथा है सामाजिक एवं राजनैतिक संबंधों का निर्वहन। पांचवा है अवकाश के समय का सदुपयोग। अब दोस्तों ये तो हुए इसके उद्देश्य। अब इन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए एक पाठ्यक्रम चलाया जाएगा। अब हम वो पाठ्यक्रम देखते हैं। दोस्तों पॉइंट वाइज पॉइंट पढ़ाऊंगा, आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। रटने का प्रयास ना करें, समझने का प्रयास करें केवल आप। अब देखते हैं कि हम इनके पाठ्यक्रम में क्या-क्या है। तो जो सबसे पहला था हमारा आत्मरक्षा। तो आत्मरक्षा संबंधी गुणों के विकास के लिए शरीर विज्ञान, स्वास्थ्य विज्ञान, सैन्य विज्ञान और व्यायाम, ये तो हुए आत्मरक्षा संबंधी गुणों के विकास के लिए। अब क्या है, जीविकोपार्जन संबंधी गुणों के विकास के लिए वैज्ञानिक विषय व गणित भूगोल, ठीक है, ये तो हो गए जीविकोपार्जन के लिए। अब संतति पालन के लिए उन्होंने कौन कौन से विषय रखे हैं, यौन विज्ञान, बाल मनोविज्ञान व गृह विज्ञान। अब सामाजिक राजनीतिक संबंधों के विकास के लिए समाज विज्ञान, स्वास्थ्य विज्ञान, इतिहास, अर्थशास्त्र, राजनीतिक शास्त्र। अब क्या है दोस्तों कि अवकाश के समय का सदुपयोग कैसे किया जाए। जैसे जैसे ही हमारे एग्जाम खत्म होते हैं हम लोग सोचते हैं कि अब हम तीन चार दिन छुट्टियां मनाएंगे, अवकाश रखेंगे, तो उसके लिए उन्होंने कौन कौन से विषय रखे हैं, संगीत, ललित कलाएं, साहित्य। ठीक है दोस्तों, यह तो हुआ इनका पाठ्यक्रम। अब दोस्तों इस पाठ्यक्रम को कैसे पढ़ाया जाएगा, तो इसकी कुछ शिक्षण विधियां होंगी। तो उन्हीं अब हम शिक्षण विधियों को देखते हैं कि इनकी कौन-कौन सी शिक्षण विधियां हैं। तो शिक्षण विधियों में सबसे पहली जो शिक्षण विधि है स्व अधिगम विधि। प्रकृतिवादी ज्ञान इंद्रियों को ही ज्ञान का द्वार मानते हैं और पुस्तकीय शिक्षा का विरोध करते हैं, इसलिए बालकों की इंद्रियों के विकास के लिए स्व अधिगम विधि का समर्थन करते हैं। ठीक है दोस्तों, यह हुई हमारी स्व अधिगम विधि। अब दूसरी है करके सीखना या क्रिया विधि। प्रकृतिवादी निष्क्रिय अभ्यास का विरोध करते हैं तो करके सीखने पर बल देते हैं। ठीक है दोस्तों, तीसरी हमारी विधि है वह है खेल विधि। दोस्तों यह प्रकृतिवादियों की प्रमुख विधि है। क्वेश्चन में सीधा पूछा जाएगा कि प्रकृतिवादियों की सबसे प्रमुख विधि कौन सी है, वह है दोस्तों इनकी खेल विधि। तो खेल विधि क्या कहती है कि शैशवावस्था खेल की अवस्था मानी जाती है, खेल खेलने बालक बहुत कुछ जान व समझ सकता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट विधि है भ्रमण विधि। प्रकृतिवादी विद्यालय की चार दीवारी से बाहर निकलकर विभिन्न स्थानों पर जाकर घटनाओं के प्रत्यक्ष रूप को देखकर शिक्षा प्राप्त करने का समर्थन करते हैं। दोस्तों ये तो हुई इनकी चार प्रमुख विधियां। अब कुछ और भी शिक्षण विधियां हैं जिनका इन्होंने समर्थन किया है, वह हम देख लेते हैं कि कौन-कौन सी शिक्षण विधियों का इन्होंने समर्थन किया है। तो एक तो है हमारी डाल्टन प्रणाली, मॉन्टेसरी प्रणाली, ह्यूमरिस्टिक प्रणाली, योजना प्रणाली, निरीक्षण प्रणाली और किंडरगार्टन प्रणाली। यह दोस्तों इन प्रणालियों का भी प्रकृतिवादियों ने समर्थन किया है। अब दोस्तों इसकी विशेषताएं क्या हैं, अब इसके बाद विशेषताएं आएंगी। तो आखिर प्रकृतिवाद क्यों इतना महत्वपूर्ण है, क्या इसकी विशेषता है या इसका क्या योगदान रहा है, तो वह हम देखते हैं। दोस्तों प्रकृति की ओर लौटें, यह जो था कथन, यह दोस्तों रूसो ने कहा था कि आज हम देखते हैं अपने वर्तमान समय में मशीनी युग में इतना हमारे वातावरण में प्रदूषण हो गया है, प्रकृति का दिन पे दिन विनाश हो रहा है। दोस्तों जब प्रकृति ही नहीं रहेगी तो हम लोग भी नहीं रहेंगे। दोस्तों इसीलिए प्रकृति की ओर लौटना बहुत ही ज़रूरी है और इसकी हमें रक्षा करना भी बहुत ज़रूरी है। ठीक है दोस्तों, दूसरा पॉइंट है बाल केंद्रित शिक्षा। दोस्तों आज हम देखते हैं पहले क्या था, वैदिक कालीन शिक्षा में गुरु का स्थान सर्वोच्चतम हुआ करता था। ठीक है दोस्तों, अब लेकिन जो ये बाल केंद्रित शिक्षा है इसमें जो शिक्षा का केंद्र बिंदु है वह बालक होता है। ठीक है, तीसरा पॉइंट है पुस्तकीय ज्ञान का विरोध। दोस्तों इन्होंने पुस्तकीय ज्ञान का विरोध किया, बालक को खेल खेल में सिखाना, भ्रमण करके सिखाना, क्रिया विधि द्वारा सिखाना, इन चीज़ों पर ज़्यादा बल दिया है। चौथा है हमारा मानसिक शक्तियों के अनुसार शिक्षा। दोस्तों हर बालक की मानसिक शक्ति अपनी अलग अलग होती है, किसी ना किसी क्षेत्र में हर कोई तेज होता है, जरूरी नहीं कि हर क्षेत्र में सभी बालक तेज हों। तो इसीलिए इन्होंने मानसिक शक्तियों के अनुसार शिक्षा का समर्थन किया है। पांचवा है हमारा सह शिक्षा। दोस्तों आज हम देखते हैं को एजुकेशन, वह प्रकृतिवादियों की ही then है। ठीक है दोस्तों।
अब हम कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स की बात करते हैं। दोस्तों, प्रकृतिवाद में यहाँ दोस्तों शिक्षण नहीं है, यहाँ शिक्षक है। ठीक है दोस्तों, आप यहाँ पर ठीक कर लेना कि प्रकृतिवाद में शिक्षक का स्थान गौण है। वही दोस्तों अभी मैं ऊपर आपको बता चुका हूँ कि प्रकृतिवाद के अनुसार शिक्षा में सर्वोच्चतम स्थान बालक का होता है। बालक केंद्र बिंदु है शिक्षक और पाठ्यक्रम का। यहाँ भी दोस्तों शिक्षक ही होगा, आप सही कर लें, ठीक है, थोड़ी लिखने में मिस्टेक हुई है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हमारा कि प्रकृतिवाद ने बाल मनोविज्ञान की एक नई शाखा का विकास किया। दोस्तों जो बाल मनोविज्ञान है वह प्रकृतिवाद की ही then है। अब दोस्तों एग्जाम में पूछेगा कि कौन-कौन से मनोवैज्ञानिक हुए हैं जिन्होंने प्रकृतिवाद का समर्थन किया है। वह हुए हमारे दोस्तों Rousseau, Spencer, Rabindranath Tagore, Bacon, Comenius. ठीक है दोस्तों, कुछ भी आपसे छूटेगा नहीं। और इसके बाद मैं एक ऑब्जेक्टिव सीरीज बनाऊंगा आदर्शवाद, प्रयोजनवाद और प्रकृतिवाद की, जिससे आपके कंसेप्ट पूरी तरीके से क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि प्रकृति की ओर लौटें, यह रूसो का कथन है। दोस्तों वही जो मैंने आपको बताया था, यह इंपॉर्टेंट है। एक तो था हमारा वेदों की ओर लौटें, वह कथन अलग था, यह कथन अलग है, आप इसमें कंफ्यूज ना हो। शांति निकेतन में प्रदत्त शिक्षा प्रकृतिवाद की ही विशेष रूप से प्रभावित है। यह भी दोस्तों प्रकृतिवाद से ही प्रभावित है जो शांति निकेतन में शिक्षा दी जाती है। दोस्तों ये हुआ हमारा प्रकृतिवाद। इससे पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूँ आदर्शवाद की, अगर आपने ये नहीं देखी तो वह ज़रूर देखें। और दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरीके की वीडियो और पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you.